राजस्थान कांग्रेस में अचानक से सियासी संकट तेज हो गया है। इस संकट की वजह से वर्तमान में कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए चल रही रेस में पूरी तरह से बदलाव होने की संभावना नजर आ रही है। इस बदलाव की सबसे बड़ी वजह राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। अभी तक पार्टी अध्यक्ष के पद की दौड़ में सबसे आगे माने जाने वाले गहलोत अब राज्य में चल रही उथल-पुथल के केंद्र में आ गए हैं। यहां हम उन चार चीजों के बारे में बात करेंगे जो इस सियासी घटनाक्रम के बाद हमें देखने को मिल सकती हैं। कांग्रेस अध्यक्ष की दौड़ में नहीं रहेंगे अशोक गहलोत। इस बात की प्रबल संभावना है कि कांग्रेस के अगले अध्यक्ष की दौड़ से अब राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बाहर हो जाएं। इसकी दो वजहें हैं। पहली बात यह है कि अब तक गहलोत को एक ऐसे उम्मीदवार के तौर पर देखा जा रहा था जिसके पास रणनीतिक समर्थन नहीं भी है तो sonia gandhi और राहुल गांधी को उन पर भरोसा था। भले ही सोनिया ने सार्वजनिक तौर पर कहा है कि निष्पक्ष रहेंगे, लेकिन कहा जाता है कि sonia gandhi ने ही अशोक गहलोत को अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ने के लिए राजी किया था। राजस्थान में 90 से अधिक विधायकों ने सचिन पायलट को अगले मुख्यमंत्री के तौर पर स्वीकार करने से इनकार कर दिया है। ऐसी आशंका जताई जा रही है कि राजस्थान के विधायकों ने जो यह बागी रुख अपनाया है उसके पीछे गहलोत का हाथ हो सकता है। पायलट के विरोध से ज्यादा इसे कांग्रेस हाईकमान के प्रतिनिधियों यानी मल्लिकार्जुन खड़गे और ajay maken के अपमान के तौर पर देखा जा रहा है, जिनसे विधायकों ने मिलने से ही इनकार कर दिया था। ajay maken पहले ही विधायकों की गैरमौजूदगी को अनुशासनहीनता करार दे चुके हैं। इस स्थिति में गहलोत पर भरोसा इसलिए कम होगा क्योंकि इस संकट को राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को नुकसान पहुंचाने के तौर पर देखा जा रहा है। भरोसे की इस कमी को देखते हुए अब यह संभावना नहीं है कि अगले पार्टी अध्यक्ष के तौर पर उनका समर्थन किया जाएगा। इस पूरे मामले में भले ही गहलोत निर्दोष हों, लेकिन राजस्थान में अस्थिरता के कारण उनके लिए पार्टी अध्यक्ष के तौर पर दिल्ली तक की दौड़ मुश्किल हो सकती है। भले ही पार्टी हाईकमान 2023 तक गहलोत को मुख्यमंत्री बने रहने दे सकती है, लेकिन भरोसे की कमी को दूर करना मुश्किल होगा। दूसरा बिंदु, राहुल गांधी को पार्टी अध्यक्ष बनने के लिए बढ़ता शोर। राजस्थान में जो सियासी संकट खड़ा हुआ है उसके बाद राहुल गांधी से अध्यक्ष बनने की मांग बढ़ सकती है। राजस्थान में गहलोत के कथित सत्ता के खेल के बाद जो तर्क दिया जा रहा है वह यह है कि गांधी परिवार के अलावा किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। राहुल गांधी की वापसी की मांग को लेकर इसी बात का हवाला दिया जा रहा है। हालांकि राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया था। ऐसे में यह देखा जाना बाकी है कि वह आगे अपना विचार बदलेंगे या फिर नहीं।
तीसरा बिंदु, एक और गैर कांग्रेसी चेहरे की तलाश। यदि राहुल गांधी अध्यक्ष बनने के लिए मना कर देते हैं तो ऐसे में पार्टी अध्यक्ष के तौर पर कार्यभार संभालने के लिए गांधी परिवार के बाहर से किसी अन्य नेता की तलाश कांग्रेस कर सकती है। कई नामों की चर्चा है, जिनमें से कुछ ये हैं: दिग्विजय सिंह, मुकुल वासनिक, कमलनाथ, कुमारी शैलजा, मल्लिकार्जुन खड़गे, सुशील कुमार शिंदे, शशि थरूर भी हैं, जिन्होंने पार्टी अध्यक्ष का चुनाव लड़ने में दिलचस्पी दिखाई है। हालांकि यह असंभव लगता है कि थरूर को बहुत समर्थन मिलेगा। गहलोत के अलावा किसी गैर गांधी नेता के पार्टी अध्यक्ष बनने में यह समस्या है कि ऐसे नेता को हमेशा कुछ वर्गों द्वारा रबर स्टैंप के तौर पर ही देखा जाएगा। चौथा बिंदु, सचिन पायलट का क्या होगा? यह लगभग निश्चित है कि राजस्थान में कांग्रेस सरकार के शीर्ष पर गहलोत या उनके द्वारा समर्थित कोई बना रहेगा। इस स्थिति में यह स्पष्ट है कि सचिन पायलट को राज्य इकाई में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। चूंकि 2018 में सचिन पायलट से सीएम की कुर्सी का वादा किया गया था, ऐसे में उन्हें किसी भी तरह से अच्छा स्थान देना पड़ सकता है। लेकिन यहां पर कांग्रेस के लिए एक समस्या है। समस्या यह है कि दूर-दूर तक ऐसा कोई पद नहीं जो सीएम के करीब आता हो। ज्यादा से ज्यादा यह हो सकता है कि जो कोई भी पार्टी अध्यक्ष बने वो अपने नीचे पायलट को पार्टी का कार्यवाहक अध्यक्ष बना दे। इसके अलावा एक विकल्प यह है कि पायलट को कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना दिया जाए, हालांकि इसकी संभावना नहीं के बराबर है। अगर कांग्रेस लीडरशिप गहलोत के कद को थोड़ा छोटा करना चाहती है तो वह गहलोत के वफादार गोविंद डोटासरा को हटाकर पीसीसी प्रमुख के तौर पर पायलट को वापस भेज सकती है। क्या पायलट इसमें से किसी भी व्यवस्था के लिए सहमत होंगे या फिर पार्टी छोड़ देंगे, यह बहुत ही अनिश्चित है, जिसका अंदाजा किसी को भी नहीं है।